काफ़ी लोगों ने मेरे से ये डिमांड किया है कि हमें कुछ लो कार्ब आटा घर पे बनाना सिखाइए। तो लो कार्ब आटा घर पे क्या बनाया जा सकता है? जी हाँ, आप अपने घर पे लो कार्ब आटा बना सकते हैं। तो आज मैं आप लोग को सिखाने जा रहा हूँ कि आप अपना घर पे लो कार्ब आटा कैसे बना सकते हैं और उस आटे का कीमत दो सौ रुपये से भी कम होगा। जी हाँ दोस्तों, एक किलो आटे का कीमत जो है वो दो सौ रुपये से भी कम होगा। मार्केट में वैसे तो आपको लो कार्ब आटा मिल जाएगा, बहुत सारे लो कार्ब आटा है, diabetic atta है, keto atta है, लेकिन उनका कीमत जो है बहुत ज़्यादा है, चार सौ रुपये से लेके सात सौ रुपये तक है। तो इसीलिए ज़्यादातर लोग जो है उसको अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। तो आज मैं आप लोग को सिखाऊंगा कि वैसा ही आटा आप अपने घर पे दो सौ रुपये के नीचे कैसे बना सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी लोग भी लो कार्ब आटा अपने घर पे बना सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghose है, मैं एक डायबिटीज़ कोच हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो बहुत लोगों ने मेरे से ये डिमांड किया है कि सर कोई एक लो कार्ब आटा जो मार्केट में 400, 500, 600, 700 रुपये का अवेलेबल है, प्लीज़ हमें सिखाइए, क्योंकि हम उतने कीमती आटा अफोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन अगर हम लो कार्ब आटा नहीं खाएंगे तो हम अपना डायबिटीज़ रिवर्स नहीं कर सकते। जी हाँ, आपको लो कार्ब आटा लेना ज़रूरी है। तो अगर आपको अपना डायबिटीज़ रिवर्स करना है तो आपको अपना ग्लाइसेमिक लोड, अपना कार्बोहाइड्रेट इंटेक कम रखना पड़ेगा। लेकिन अगर आप गेहूं का आटा खाएंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है, तो आपका डायबिटीज़ रिवर्सल जर्नी काफ़ी मुश्किल हो सकता है। तो इसीलिए एक लो कार्ब आटा लेना बहुत ज़रूरी है। लेकिन मार्केट में जितने भी लो कार्ब आटा अवेलेबल है वो बहुत ही महंगा है, चार सौ पाँच सौ रुपये से शुरू होता है और सात सौ रुपये तक जाता है प्रति किलो। तो आज मैं आप लोग को सिखाने जा रहा हूं कि आप एक लो कार्ब आटा अपने घर पे दो सौ रुपये के नीचे कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों, लो कार्ब आटा बनाने के लिए आपको कुछ सामान ऐसा चाहिए जिसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी कम हो और कार्बोहाइड्रेट कंटेंट भी कम हो, तो वैसे ही आटा से आप लो कार्ब आटा बना सकते हैं। और कुछ सामान मेरे पास है, आप देखिए। तो सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो है वो है सोया आटा। सोया आटा सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है। और आप महंगे से महंगा आटा जो है उनके पीछे इंग्रेडिएंट्स देखिए तो आप देख सकते हैं कि उसमें भी उन्होंने सोय फ्लोर यूज़ किया है। सोय फ्लोर लिखा रहेगा, आप देखिए। तो सोय आटा, सोय फ्लोर वो महंगे से महंगे आटे में भी इस्तेमाल करते हैं। लेकिन सोय आटा जो है बहुत ही सस्ता है, आपको मार्केट में ईजिली अस्सी रुपये से लेके सौ रुपये तक आपको मिल जाएगा।
तो इसीलिए आप कोशिश करिए कि किसी लोकल मार्केट में जाए, किसी चक्की वाले के पास जाए, वहाँ पे आप जाके सोए पिसवाइए और सोए आटा बनवाइए तो आपको सोए आटा जो है अस्सी रुपये से लेके सौ रुपये तक आपको मिल जाएगा और यही हमारा मेन इंग्रेडिएंट रहेगा। मैं आपको आज आधा किलो आटा बना के दिखाऊंगा और इस वीडियो के अंत में आप लोग को बताऊंगा कि पूरा कॉस्ट मेरे को कितना पड़ा आधा किलो आटा बनाने में और टोटल कार्बोहाइड्रेट कंटेंट कितना होगा आधा किलो आटे में, कितना फाइबर होगा, कितना प्रोटीन होगा, कितना फैट होगा। तो वीडियो के अंत में वो सारे कैलकुलेशन आप लोग को बताऊंगा। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिए, स्किप कहीं पे भी मत करिए, अंत तक वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके आप सीख पाएंगे कि लो कार्ब आटा घर पे कैसे बनाते हैं और कितना खर्चा आता है। तो दोस्तों आपको low carb atta बनाने के लिए सोया आटा तो मैंने आपको बता दिया, इसके साथ कुछ और सामान आपको चाहिए होगा। अब देखिए मेरे पास काफ़ी सामान है। तो ये है बादाम, बादाम भी हम इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद इसमें जो है आपको दिखाई नहीं दे रहा है, इसके अंदर जो है इसमें सनफ्लावर सीड है, मेरे पास पंपकिन सीड है, मेरे पास वाटरमेलन सीड है और ये देख सकते हैं ये है इसबगोल। और मैंने थोड़ा सा ये 25 ग्राम के आसपास गुआर गाम लेके रखा है, गुआर गाम 25 ग्राम मैंने ले रखा है। तो अगर आप मार्केट में अवेलेबल महंगे से महंगा आटा अगर आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि यही सारे इंग्रेडिएंट्स उसमें भी मौजूद है। तो अब मैं आपको रेशियो समझाता हूँ कितना परसेंटेज आपको लेना है, जिससे कि आप बहुत ही बेहतरीन low carb atta अपने घर पे बहुत ही कम दाम में बना सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आधा किलो आटा बनाने के लिए मैं मेजर करके लूँगा साढ़े तीन सौ ग्राम सोए फ्लोर। जी हाँ, साढ़े तीन सौ ग्राम ये मैं मेजर करके लूँगा, ठीक है, साढ़े तीन सौ ग्राम। तो दोस्तों ये देखिए, ये मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम सोया आटा इसमें मेजर करके ले लिया है। अब मैं आपको बताता हूँ और क्या-क्या चीज़ आपको चाहिए, कितने अमाउंट में चाहिए। तो अब मैं इसमें लूँगा बादाम। बादाम कितना चाहिए? 25 ग्राम। तो 25 ग्राम बादाम मैं मेजर करके लूँगा। ये हो गया 25 ग्राम। इसमें मैं डालूँगा सनफ्लावर सीड 25 ग्राम। तो ये सनफ्लावर सीड मैंने 25 ग्राम डाला है। इसमें मैं डालूँगा ये पंपकिन सीड, ये भी 25 ग्राम डालूँगा। और इसमें मैं डालूँगा वाटरमेलन सीड, ये भी 25 ग्राम। तो दोस्तों ये देखिए, ये टोटल 100 ग्राम है और इसको आपको क्या करना है, इसको आपको पीसना है, मिक्सी में आपको पीसना है। तो ये चार सीड मिला के मैंने 100 ग्राम लिया है। रेशियो फिर से बताता हूँ, 25 ग्राम आलमंड जो कि बादाम है, फिर sunflower seed 25 gram, pumpkin seed 25 gram और वाटरमेलन सीड 25 ग्राम। इसको मैं आप पीसता हूँ। ये आप मिक्सी में पीस लीजिए, बहुत ही आसानी से आप इसको पीस सकते हैं।
तो दोस्तों ये मैंने पीस लिया है 100 ग्राम सीड्स। ये देखिए कितना खूबसूरत पीसा हुआ है, ये देखिए। अब इसको मैं मिलाऊंगा इसके साथ। सारे चीज़ आप मिला लीजिए। ज़्यादा उसको आप घुमाएंगे तो फिर वो पाउडर से जगह वो बटर बन जाएगा, इसलिए ज़्यादा आप पीसिए मत, ठीक है। ये ट्रिक है, ये ट्रिक आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप ज़्यादा उसको घुमाएंगे तो पाउडर से वो पेस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। और जब भी इसको पीसेंगे तो आप ऐसे पूरा ज़्यादा देर के लिए ऑन मत रखिए, थोड़ा ऑन रखिए, थोड़ा बंद करिए, थोड़ा ऑन रखिए, थोड़ा बंद रखिए, तो वो पाउडर फॉर्म में ही रहेगा, वो आपका कन्वर्ट नहीं होगा पेस्ट फॉर्म में, ठीक है। ये मैं डाल देता हूँ, ये देखिए। बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है ये। ये मैंने डाल दिया, ठीक है। अब इसमें हम लेते हैं 25 ग्राम इसबगोल, तो मैं मेजर करके लूँगा 25 ग्राम इसबगोल। तो ये देखिए 25 ग्राम ज़्यादा नहीं होता है, इतना सही है। 25 ग्राम इसबगोल इसमें मैं मिलाऊंगा, ये मैंने मिला दिया। और मैंने 25 ग्राम मेजर करके गुआर गम लिया है, गुआर गम भी आपको मार्केट में मिल जाएगा। ये सारे चीज़ का प्राइस मैं आपको वीडियो के अंत में बता दूंगा, क्या प्राइस है, कितना कार्बोहाइड्रेट कंटेंट है, कितना फाइबर है, कितना प्रोटीन है, कितना कार्ब है, सारे चीज़ मैं आपको बता दूंगा। तो ये 25 ग्राम गुआर गम लिया है मैंने, ये गुआर गम भी मैंने डाल दिया है। गुआर गम डालने का पर्पस यही है कि एक बाइंडिंग एजेंट है, इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा होता है और ये आपके रोटी बनाने में काफ़ी अच्छा हेल्प करेगा। ये एक प्रिजर्वेटिव जैसा भी काम कर सकता है कई बार। तो ये आ, सारे चीज़ आप मिलाएंगे तो फिर आप एक लो कार्ब आटा घर पे बना सकते हैं। और जो इसबगोल है इसमें बहुत अच्छा खासा फाइबर आपको मिलेगा, इससे आपको कंस्टिपेशन भी नहीं होगा। और इसको मैं आप आराम से मिला दूंगा ये सारे चीज़, ये अच्छी तरह से आप इसको मिला देंगे और एक बहुत ही बेहतरीन लो कार्ब आटा आपने अपने घर पे बना लिया है। अब मैं आपको बताऊंगा इसका टोटल कॉस्ट कितना है। 500 ग्राम का कॉस्ट मुझे कितना पड़ा और उसको अगर आप दो से गुना कर देंगे तो एक किलो का आटा हो जाएगा और ये दो सौ रुपये से कम ही है। मैं आपको अभी सारे कैलकुलेशन करके बता दूंगा। तो अच्छी तरह से इसको मिला लीजिए और ये आपका आधा किलो लो कार्ब आटा तैयार हो गया। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से मैंने मिला दिया है और ये आपका लो कार्ब आटा तैयार और ये बहुत ही टेस्टी रहेगा। आप इसको बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि ये आटा आपको कैसा लगा, कितना आपको खर्चा पड़ा।
ठीक है। और इसमें अगर आप थोड़ा सा स्टीविया मिला देंगे तो और टेस्टी हो जाएगा। स्टीविया भी मिला देंगे तो उसमें कार्बोहाइड्रेट कंटेंट नहीं होता है, कैलोरीज नहीं होता है, और थोड़ा सा इसको मीठापन दे देगा तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। और इसमें आप थोड़ा सा रॉक सॉल्ट भी मिला सकते हैं। मैंने अभी रॉक सॉल्ट अभी नहीं मिलाया है, आप आधा चम्मच एक चम्मच रॉक सॉल्ट मिला दीजिए तो आपका ये बहुत बढ़िया लो कार्ब आटा घर पर तैयार हो जाएगा, जो कि मार्केट में 400, 500, 600 रुपया का अवेलेबल है। तो बहुत लोगों ने ये डिमांड किया था, तो इसीलिए आज ये वीडियो बनाया है। तो आइए इसका कैलकुलेशन करते हैं और देखते हैं इसका एक्चुअल कॉस्ट मुझे कितना पड़ा और टोटल कार्बोहाइड्रेट कितना है, प्रोटीन कितना है, फैट कितना है और फाइबर कितना है। तो दोस्तों ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चार्ट आप देख लो। इसमें मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स के बारे में लिख रखा है। इसमें हर इंग्रेडिएंट में कितना कार्ब है, कितना फाइबर है, कितना नेट कार्बोहाइड्रेट है, कितना प्रोटीन है, कितना फैट है, कितना कैलोरीज है और कितना कॉस्ट है, इफ़ेक्टिव कॉस्ट कितना है, ये सारे डिटेल्स आपको इस चार्ट में आपको मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो कि जो मैंने 500 ग्राम का आटा बनाया उसमें टोटल कार्बोहाइड्रेट 174 है, जिसमें 76.7 के आसपास फाइबर है, जिसमें 97.3 ग्राम आपका नेट कार्बोहाइड्रेट है। प्रोटीन आपको अच्छा खासा मिल जाएगा, वो है 151.9 ग्राम। फैट भी आपको काफ़ी मिल जाएंगे, 103 ग्राम के आसपास आपको फैट मिलेंगे। और टोटल कैलोरीज़ की मैं अगर बात करूं तो आपको 2000 से भी ज़्यादा कैलोरीज मिलेगा। और इसकी जो इफ़ेक्टिव कॉस्ट है वो 95.5 रुपीज़ के आसपास पड़ेगा। तो आप अगर इसकी एक किलो का प्राइस लगाएंगे तो आपको 200 रुपये से कम पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, 200 रुपये के नीचे आप ये आटा अपने घर पे बना सकते हैं। यही चीज़ अगर आप अमेज़न से ख़रीदना चाहते हैं, मार्केट से ख़रीदना चाहते हैं, तो आपको यही आटा कम से कम 600 रुपये का, 500 रुपये का आटा ये मिलेगा। लेकिन आप ये आटा अपने घर पे बना सकते हैं, low carb atta अपने घर पे 200 रुपये के नीचे आप बना सकते हैं। मैंने 500 ग्राम के हिसाब से आपको ये सारे इंग्रेडिएंट्स बताया है। अगर आपको एक किलो आटा बनाना है तो आप इसका क्वांटिटी जो है सारे चीज़ दुगना कर दीजिए, तो एक किलो के हिसाब से फिर आप कॉस्टिंग भी देख सकते हैं और जितने भी न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन है वो आप देख सकते हैं। लेकिन अगर आपको न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन जानना है, न्यूट्रिशनल फैक्ट्स के बारे में जानना है, तो हम एक स्टैंडर्ड लेते हैं और स्टैंडर्ड जो है वो है 100 ग्राम्स में कितना न्यूट्रिशनल फैक्ट्स है। तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि 100 ग्राम में कितना कार्बोहाइड्रेट है, कितना फाइबर है, कितना प्रोटीन है, कितना फैट है, ये 100 ग्राम में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो अगर 100 ग्राम की न्यूट्रिशनल फैक्ट्स के बारे में मैं बात करूं तो आप देख सकते हो इसमें टोटल कैलोरीज जो है 415 के आसपास है।
टोटल फैट 21 ग्राम के आसपास है, प्रोटीन आपको 30-31 ग्राम के आसपास मिल जाएगा, कार्बोहाइड्रेट आपको 35 के आसपास मिलेगा, जिसमें फाइबर आपको 15-16 ग्राम के आसपास मिल जाएगा और नेट कार्बोहाइड्रेट जो है वो है 20 ग्राम। तो दोस्तों इस चार्ट से आप सब कुछ कैलकुलेट कर सकते हैं कि न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन कितना है। लेकिन कोई भी प्रोडक्ट आप खरीदे या बनाए उसके लिए कुछ चीज़ का ध्यान बहुत रखना बहुत ज़रूरी है, और वो है कि उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू पर 100 ग्राम कितना है। न्यूट्रिशनल वैल्यू जब पर 100 ग्राम में बोलता हूँ तो इसका मतलब है carbohydrate plus protein plus fat, क्या वो 80 से 90 के बीच में है। तो अगर आप हमारा आटा का कैलकुलेशन करेंगे न्यूट्रिशनल वैल्यू तो आप देख सकते हैं कार्बोहाइड्रेट इसमें 35 है, प्रोटीन इसमें 30 है और इसमें फैट 21 ग्राम के आसपास है। तो अगर मैं ये सारे चीज़ जोड़ूं तो आप देख सकते हैं 30 प्लस 20 इज़ 50 और 35 85 के आसपास है। तो आप देख सकते हैं न्यूट्रिशनल वैल्यू जो हमारे आटे का है वो है 85 के आसपास, जो कि 80 टू 90 के बीच में है। तो इतना आपका न्यूट्रिशनल वैल्यू होना चाहिए पर 100 ग्राम। तो एक चीज़ तो बहुत ही अच्छा है हमारा। नेक्स्ट जो आपको देखना है वो है नेट कार्बोहाइड्रेट। क्या नेट कार्बोहाइड्रेट 25 ग्राम के नीचे है? कोई भी प्रोडक्ट आप खरीदें तो उसमें आपको ये देखना बहुत ज़रूरी है कि उसकी नेट कार्बोहाइड्रेट 25 के नीचे है कि नहीं। और जो हमने ये आटा बनाया है उसकी नेट कार्बोहाइड्रेट अगर आप देखेंगे तो उसमें 19.5 है, यानी कि 20 ग्राम भी मैं मान लेता हूँ, तो वो भी 25 ग्राम के नीचे है, यानी कि ये टेस्ट भी हमने पास कर लिया है। नेट कार्बोहाइड्रेट हमेशा 25 ग्राम के नीचे होना चाहिए और हमारे आटे का भी नेट कार्बोहाइड्रेट 25 के नीचे ही है, जो कि 20 के आसपास है। अगला चीज़ आपको देखना है कि जो भी चीज़ आप खरीदते हैं या बनाते हैं उसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स 25 के नीचे है कि नहीं। ग्लाइसेमिक इंडेक्स 25 के नीचे होना बहुत ज़रूरी है। जब तक ग्लाइसेमिक इंडेक्स 25 के नीचे नहीं होगा तो वो आपके शुगर लेवल को बढ़ाता है। और आप अगर हमारा इंग्रेडिएंट्स देखेंगे तो इसमें एक भी इंग्रेडिएंट ऐसा नहीं है जिसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स हाई है। तो इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 25 के नीचे ही है। आपको इंडिविजुअल ग्लाइसेमिक इंडेक्स जानने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जितने भी आप यहाँ पे देखेंगे इंग्रेडिएंट्स हमने यूज़ किया सबका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 25 के नीचे ही है। लेकिन ग्लाइसेमिक इंडेक्स से इम्पॉर्टेंट है ग्लाइसेमिक लोड। मैं बार-बार ये कहता हूँ कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स से ज़्यादा ग्लाइसेमिक लोड है, तो आपका ग्लाइसेमिक लोड जो है वो हमेशा कम होना चाहिए। और किसी भी प्रोडक्ट का ग्लाइसेमिक लोड कम है वो आपको कैसे पता चलेगा? बहुत ही आसान तरीके से आप इसको पता कर सकते हैं। आपको सिर्फ और सिर्फ प्रोटीन, फैट और फाइबर इसको जोड़ना है। और अगर प्रोटीन, फैट और फाइबर इसका जो वैल्यू है वो 50 से ज़्यादा है तो आप कह सकते हैं कि उसकी ग्लाइसेमिक लोड जो है वो कम रहेगा। तो अगर हम अपनी आटा का न्यूट्रिशनल वैल्यू पर 100 ग्राम और ये प्रोटीन, फैट और फाइबर को ऐड करें तो देखिए प्रोटीन 30 के आसपास है, फैट 20 के आसपास है, 30 और 20 जो है वो 50 है।
और फाइबर जो है वो 15 है। तो न्यूट्रिशनल वैल्यू प्रोटीन, फैट और फाइबर का 65 के आसपास है, जो कि 50 से ज़्यादा है। तो आप कह सकते हैं कि हमारा ये आटा जो हमने बनाया है वो एक लो ग्लाइसेमिक आटा है। तो ये आटा आप अपने घर पे बना सकते हैं। सारा इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बता दिया, मेजरमेंट आपको बता दिया, कॉस्ट आपको बता दिया और ये मात्र 100 ग्राम का कॉस्ट आपको 19 या 20 रुपये पड़ेगा, जो कि मैं समझता हूँ कि एक दिन में कोई भी अफोर्ड कर सकता है। 20 रुपये तो कोई भी अफोर्ड कर सकता है और 100 ग्राम ही पूरा दिन में आपको खाना है। तो 100 ग्राम आप पूरा दिन में खाएंगे तो आपको 35 ग्राम के आसपास कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, जिसमें कि 15 ग्राम तो फाइबर ही है, उसमें आपको प्रोटीन 31 ग्राम के आसपास मिल जाएगा और फैट भी आपको 21 ग्राम के आसपास मिल जाएगा। तो ये एक बैलेंस्ड आटा है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट का, और साथ ही साथ ये लो ग्लाइसेमिक लोड भी है और लो कार्बोहाइड्रेट आटा भी है। तो ये आटा आप अपने घर पे बनाइए और इस आटे का जब आप रोटी खाएंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको अच्छा जानकारी मिला होगा और आप भी एक लो कार्ब डाइट अपने घर पे बना सकते हैं। इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें, ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि बाकी लोग भी एक लो कार्ब आटा अपने घर पे बना सके। और ये जो आटा आप बनाएंगे ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी होगा, आप इसको लाइफ लॉन्ग खा सकते हैं, ज़िंदगी भर खा सकते हैं और आप इससे बोर भी नहीं होंगे। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा जानकारी मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बेल बटन भी ज़रूर दबा देना, क्योंकि इस चैनल में आपको इस तरह के वीडियोस मिलते रहेंगे। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। गर्मी बहुत है भाई, बहुत गर्मी है। वीडियो बनाना इतना आसान नहीं है, बहुत ही मुश्किल टास्क है। ये सिर्फ मैं आप लोग के लिए कर रहा हूँ। देखिए कितना पसीना पसीना हो गया मैं।